एक बार फिर से स्वागत हो गया आप सब लोगों का DILSHAD DREAM FANTASY YouTube channel पर। और आज की इस नई वीडियो में दोस्तों हम कवर करने वाले हैं Afghanistan vs Ireland के बीच में जो फ़र्स्ट ओडीआई मैच खेला जाने वाला सात मार्च इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग पांच बजे दोस्तों शाम टाइम में, और वेन्यू रहने वाला है दोस्तों शारजाह स्टेडियम, जो कि आपको पता है यूएई का। हालांकि दोस्तों अगर हम बात करें इस मैच में अपनी फैंटेसी टीम किस प्रकार से बनाएंगे, possible playing eleven, pitch report और पिच की कंडीशन, पिच का बिहेवियर, दोस्तों सब कुछ क्लियर करने वाले हैं। और ओवरऑल प्लेयर के हर बारे में बात करेंगे और किस किस खिलाड़ी को दोस्तों हमें अफगानिस्तान की तरफ से अपनी टीम में रखना है, आयरलैंड की तरफ दोस्तों कौन से ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी होंगे जो कि हमें भाई कंफर्म है हंड्रेड टेन परसेंट अपने टीम में पिक करके चलना होगा, और captain vice captain, trump card खिलाड़ी, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ आपको वीडियो को एंड तक देखना है दोस्तों, आप अच्छी यूनिक टीम इस वीडियो को देखने के बाद जो है बना पाएंगे। और हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग जो कि इस मैच से रिलेटेड गई। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे शारजाह जो स्टेडियम रहने वाला है, ठीक है, क्या यहाँ पे रिकॉर्ड है ओवरऑल ओडीआई के, और फिलहाल दोस्तों रिसेंट मैच इस वेन्यू के क्या है, किस हिसाब से यहाँ पे स्पिनर या पेसर को हेल्प मिलती है। हालांकि दोस्तों अगर हम यहाँ पे जो कि बहुत ही आसानी से आपको बताऊं, जो फिलहाल बैटिंग फ्रेंडली पिच रहने वाली है, मतलब कि यहाँ पे वेन्यू जो है दोस्तों हाई स्कोरिंग भी हो सकता है। हालांकि स्पिनर और पेसर दोस्तों कहीं ना कहीं गेम में नजर आते हैं। और फिलहाल अगर हम बात करें यहाँ पे मौसम, जो बारिश के चांस तो बिल्कुल कम रहने वाला है दोस्तों। ये मैच जो है पूरा कंप्लीटली होता हुआ आपको दिखाई देने वाला है। ओवरऑल ओडीआई के दोस्तों यहाँ पे जो है दो सौ उनतालीस मैच खेले गए हैं, जिसमें कि जो टीम पहले बैटिंग करी उससे एक सौ उनतीस मैच विन करें। हालांकि चेस करने टीम ने एक सौ आठ एंड यहाँ पे दो मैच दोस्तों नो रिजल्ट भी थे। और उसको यहाँ पे अगर हम बात करें एवरेज जो आप मान चल सकते हैं दो सौ प्लस का, ठीक है गाइस, क्योंकि अगर हम देखेंगे अफगानिस्तान के पास एडवांटेज है, बट दोस्तों आयरलैंड के पास उतना एडवांटेज नहीं है। बट वो टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो आप एक्सेप्ट कर सकते हैं दो सौ प्लस का स्कोर गाइस। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अभी रिसेंट जो मैचेस हुए हैं वेस्ट इंडीज और फिलहाल जो कि यूएई टीम के बीच में, जिसमें कि आपने देखा यूएई टीम ने भी कहीं ना कहीं ओडीआई मैचेस में दो सौ प्लस का यहाँ पे स्कोर किया हुआ है दोस्तों। एंड फिलहाल यहाँ पे अगर हम बात करें हाई स्कोर तीन सौ चौसठ का बना है, लोएस्ट यहाँ पे दो सौ चौवन का बना है। एंड लास्ट थ्री मैचेस में अगर हम बात करें जो पेसर या स्पिनर के लिए पिच का बिहेवियर है गाइस, देखिए पेसर को यहाँ पे टोटल लास्ट थ्री मैचेस में ओडीआई में पच्चीस विकेटें मिली हैं। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों दस और सेकंड इनिंग में पंद्रह विकेट। हालांकि अगर हम बात करें स्पिनर की तो तेईस विकेटें जो है स्पिनर को भी दोस्तों, फर्स्ट इनिंग में चौदह और सेकंड इनिंग दोस्तों नौ विकेटें हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो स्पिनर और पेसर दोस्तों दोनों ही गेम में यहाँ पे रहते हैं। और रिसेंट मैचेस की बात करते गए जो इस वेन्यू पे खेले गए वो क्या दोस्तों उनका रिकॉर्ड क्या है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यूएई और वेस्ट इंडीज के बीच में यूएई यहाँ पे पहले बैटिंग करते हैं दोस्तों एक सौ चौरासी का स्कोर कर रही है, दस विकेटें यहाँ पे गंवा रही है जो रिसेंट मैच यहाँ पे खेला गया है। और वेस्ट इंडीज दोस्तों यहाँ पे एक सौ पचासी बना करके मैच को विन कर रही है। हालांकि छह विकेट यहाँ पे वेस्ट इंडीज की भी दोस्तों गिर गई थी। और अगर हम बात करें फर्स्ट इनिंग में जो यहाँ पे स्पिनर को छह विकेट थी और पेसर को दोस्तों यहाँ पे दो विकेट। सेकंड इनिंग की बात करते हैं यहाँ पे स्पिनर को दो और पेसर को दोस्तों चार विकेट। और दोस्तों यहाँ पे एक मैच और वेस्ट इंडीज और यूएई के बीच में खेला गया था। ये तीनों ही मैच रिसेंट इसमें वेन्यू को जो कि है ओडीआई के, और हालांकि ये तीनों मैच लगातार हुए थे इस वेन्यू पर रिसेंट, ठीक है। वेस्ट इंडीज यहाँ पे पहले बैटिंग करते हुए तीन सौ छह का स्कोर कर रही है और उसके बाद दोस्तों यूएई यहाँ पे दो सौ अट्ठाईस बना रही है चेस करते हुए, हालांकि मैच को हार रही है। फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को पांच और पेसर बॉल को दोस्तों पांच विकेट थी। और सेकंड इनिंग की अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे स्पिनर को पांच और पेसर बॉल्स को दो विकेट। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप देख रहे हैं लगातार स्पिनर और पेसर को दो दोस्तों जो है लगातार दोनों बॉलर्स को विकेट मिल रही है। यूएई यहाँ पे 202 का स्कोर कर रही है फर्स्ट इनिंग में और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो है वेस्ट इंडीज 206 बना करके मैच को विन कर रही है। एंड यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में स्पिनर बॉलर्स को दोस्तों तीन विकेट और पेसर को सात विकेट थी। सेकंड इनिंग में दोस्तों स्पिनर को दो और पेसर को एक विकेट थी। तो गाइस इससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कहीं ना कहीं देखिए यूएई जैसी टीम भाई फिलहाल 200 प्लस का स्कोर कर रही है, तो आयरलैंड से अगर आप ये सोच रहे होंगे कि वो टीम हारेगी मैच को और कुछ अच्छा एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं उस टीम से, और उस टीम के खिलाड़ी को भी दोस्तों आप सोच रहे हैं कहीं ना कहीं आप ना रखने के लिए अपनी फैंटेसी टीम में, तो दोस्तों ये सबसे बड़ी गलती होगी आपकी, क्योंकि यूएई टीम जैसे यहाँ पे 200 प्लस का स्कोर कर रही है तो फिलहाल आयरलैंड टीम के पास कहीं ना कहीं बढ़िया बढ़िया दोस्तों खिलाड़ी भी हैं, कुछ वहाँ पे ट्रंप कार्ड खिलाड़ी भी रहने वाले हैं जो कि इस मैच में फैंटेसी एप्लीकेशन पर दोस्तों आपको चौंका सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आप मान लीजिए शारजा की जो पिच है फिलहाल स्पिनर और पेसर दोनों को ही विकेट है। हालांकि अफगानिस्तान टीम अगर पहले बैटिंग करेगी तो मैं कहूँगा ढाई सौ प्लस का स्कोर आप एक्सेप्ट कर सकते हैं, और अगर यहाँ पे आयरलैंड टीम बैटिंग करती है तो फिर भी दोस्तों आपको 200 प्लस का मान के चलना है। लगातार अपडेट के लिए आपको Telegram चैनल ज्वाइन करना होगा, कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रोवाइड कर रखा है, जाइए क्लिक करिए। फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए दोस्तों Telegram चैनल पर आकर के आप लोग बैठ जाइए, ठीक है, क्योंकि आईपीएल भी आने वाला है, लगातार यहाँ पे अपडेट मिलेंगे, टीमें आपको मिल जाते हैं, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग सबकी दोस्तों जो कि कंफर्म और फाइनल टीम। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम की तरफ से जो कि फिलहाल पॉसिबल प्लेइंग आपको मिलने वाली जार्डन और गुरबाज दोस्तों ये ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। फिर आपको तीसरे नंबर के खिलाड़ी जो है रहमत शाह, अगेन आपको शहीदी मिल जाएंगे, फिर उमर जई एंड यहाँ पे फिर मोहम्मद नबी गैस। अगेन अगर हम बात करें यहाँ पे आपको गुलबदीन नैब, फिर आपको यहाँ पे इकराम अली खेल जो कि फिलहाल विकेट कीपिंग सेक्शन से मिलता है, हालांकि बैटिंग भी कर लेता है, हालांकि बहुत अच्छा खिलाड़ी नहीं है दोस्तों। एंड यहाँ पे नूर अहमद, फिर आपको मिल जाएंगे फजल फारूकी एंड यहाँ पे फरीद अहमद मलिक गैस। अब यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें, देखिए फरीद अहमद मलिक पेसर हैं, ठीक है, फजल फारूकी पेसर बॉल्स हैं, नूर अहमद स्पिनर बॉल्स हैं एंड अगेन यहाँ पे गुलबदीन नैब जो कि एक right hand batsman, right arm pacer bowlers हैं। लेकिन यहाँ पे अगर हम गुरबाज की बात करते हैं, right hand batsman wicket keeper हैं and Ibrahim Zadran right hand batsman है दोस्तों, रहमत शाह राइट हैंड बैट्समैन और यहाँ पे Shahidi left hand batsman, Omarzai जो कि right hand batsman and right arm fast medium pacer bowlers है, मोहम्मद नबी जो कि right hand batsman right arm off break spin bowler है, ठीक है। तो सब लोग आप लोग यहाँ पे क्लियर कर लीजिए कि हिसाब से कौन सा स्पिनर है कौन सा दोस्तों पेसर है, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे हर प्लेयर के बारे में, ओवरऑल स्टैट्स एंड रिकॉर्ड के बारे में, रिसेंट फॉर्म क्या है, सब कुछ। उससे पहले आप लोग बॉलिंग ऑर्डर देख लीजिए। यहाँ पे स्टार्टिंग की ओर जो है आपको मतलब मिल जाएंगे फजल फारूकी, उमर जई एंड फरीद अहमद मलिक के द्वारा। मिडिल पे आपको नूर अहमद, मोहम्मद नबी, गुलबदीन नैब और कराते दिखाई दे सकते हैं, हालांकि गुलबदीन नैब के चांसेस थोड़े से कम हो सकते हैं। बाकी फजल फारूकी, उमर जई और फरीद अहमद मलिक दोस्तों आपको ये डेथ में भी देखने को मिलने वाले हैं। आप दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं फिलहाल जो है प्लेयर का स्टैट्स क्या है इस टीम का। इब्राहिम जार्डन को रिसेंट फॉर्म की बात करते हैं तेरह और यहाँ पे चौवन, चार, पंद्रह, एक सौ उनतीस गए, ठीक है। ये फिलहाल परफॉर्मेंस क्या है श्रीलंका के अगेंस्ट में आपने देखा है। हालांकि ओडीआई का एक अच्छा प्लेयर है क्योंकि दोस्तों देखिए गेंद और वेन्यू कोई मैच नहीं इनका। हालांकि ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो फिलहाल इकतीस मैच ओडीआई के, सॉरी तेरह सौ अट्ठावन रन अड़तालीस का स्कोर, तो एक बेस्ट पिक हो सकते हैं आपके लिए। बिल्कुल आप सीवीसी का आप रिस्क भी ले सकते हैं क्योंकि अगर ये टीम पहले भी बैटिंग करती है, चेस भी करती है तो कहीं ना कहीं दोस्तों इब्राहिम जादरान का अहम रोल रहने वाला है अफगानिस्तान टीम अगर मैच को विन करती है, क्योंकि आपको पता ही है एक ऐसा खिलाड़ी टी ट्वेंटी मैच में दोस्तों ये ओडीआई के जैसा खेलता है, टाइम स्पेंड बढ़िया करता है, ठीक है। गुरबाज की बात कर लेते हैं, रिसेंट फॉर्म यहाँ पे अड़तालीस आठ, यहाँ पे एक पच्चीस इक्कीस गैस। अगेन तीन मैच है, एक सौ अस्सी रन है, साठ का स्कोर भी है, वेन्यू पे कोई मैच नहीं है। हालांकि ओवरऑल अगर हम देखेंगे अड़तीस मैच बारह सौ पंचानवे रन है, पैंतीस का स्कोर है। और टीम सिलेक्शन की बात करते गए गुरबाज तो बिल्कुल मैं कहूंगा यार अभी तक हमने श्रीलंका टीम के खिलाफ जब ये टी ट्वेंटी मैचेस खेल रहे तो सीवीसी नहीं किया है। हालांकि दोस्तों एक टीम में अगर यूनिक करना चाहते हैं, स्मॉल लीग तीन से चार मेंबर वाली टीम बनाते हैं तो बिल्कुल आप इन दोनों खिलाड़ी को सीवीसी भी करके चल सकते हैं, खास करके दोस्तों इस मैच में, ठीक है। और फिलहाल यहाँ पे तीसरे नंबर के खिलाड़ी दोस्तों जो रहने वाले हैं फिलहाल रहमत शाह, रिसेंट फॉर्म की बात करते हैं पैंसठ तिरसठ सात छब्बीस प्लस जीरो इकतीस गैस। ओडीआई बढ़िया खेलता है, अगेन छब्बीस मैच आठ सौ पचासी रन छत्तीस का स्कोर है। फिलहाल जो है दोस्तों तीन विकेटें भी है। वेन्यू अगर हम बात करें नौ मैच चार सौ चौंतीस रन अड़तालीस का स्कोर है गाइस। अगर हम बात करें ओवरऑल एक सौ नौ मैचेस हैं, जिसमें कि अगर हम देखेंगे तो फिलहाल जो है सैंतीस सौ चौबीस रन दोस्तों छत्तीस का स्कोर है। हालांकि दोस्तों रहमत शाह है जो फिलहाल बढ़िया खेलता है ओडीआई मैच में, तो कहीं ना कहीं आप अपनी टीम में रखने का जो है थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं। मतलब कि दोस्तों अगर हम देखेंगे तो ग्रैंड लीग टीम में इस प्रकार के खिलाड़ी की जरूरत आपके टीम में जरूर होने वाली है एज अ ट्रम्प कार्ड, ठीक है। रहमत शाह एक अच्छा खिलाड़ी है ओडीआई मैचेस में दोस्तों, ठीक है। अगेन यहाँ पे बात करते हैं शहीदी की, तो रिसेंट यहाँ पे पांच रन फिर नौ सात दो छब्बीस, अगेन बारह मैच तीन सौ अड़सठ रन दोस्तों बत्तीस का स्कोर है। और हालांकि दोनों ही काफी ओल्ड खिलाड़ी हैं दोस्तों, जिसमें कि आपने देखा होगा कि ज्यादातर ये ओडीआई मैचेस ही खेलते हैं। शहीदी की बात करते थे तो कहीं ना कहीं अगर आप रहमत शाह को रखते हैं तो फिर शहीदी के साथ थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं दोस्तों ड्रॉप करने का। ओवरऑल छिहत्तर छिहत्तर मैचेस के लिए इक्कीस सौ छह रन बनाए, बत्तीस का स्कोर है। टीम सिलेक्शन की बात करते हैं तो मैं रहमत शाह के साथ जाना पसंद करूंगा और शहीदी को फिर हम ड्रॉप करके चल सकते हैं अपने फैंटेसी टीम में दोस्तों। अगले खिलाड़ी यहाँ पे रहने वाले हैं फिलहाल जो कि दोस्तों उमर जई, आपको पता है बॉलिंग बैटिंग दोनों है, तो बिल्कुल सीवीसी का आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन होगा। अगेन एक मैच है, दो रन है फिलहाल दोस्तों, जीरो विकेट भी है, वेन्यू पे कोई मैच नहीं है। ओवरऑल पच्चीस मैचेस छह सौ छियानवे रन उनचास का स्कोर दोस्तों, सोलह विकेट, ठीक है। बढ़िया दोस्तों आपने देखा होगा ओडीआई वर्ल्ड कप जो चल रहा था उसमें अच्छी खासी फॉर्म थी इस खिलाड़ी की, बिल्कुल कैप्टन के लिए एक अच्छा और सेफ ऑप्शन रहने वाला है गाइस। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं मोहम्मद नबी, फिलहाल चौदह प्लस एक, एक प्लस जीरो, एक सौ छत्तीस प्लस एक और यहाँ पे दो प्लस दो गाइस। टीम सिलेक्शन की बात करेंगे अगेन देखिए अट्ठाईस मैच है, पांच सौ साठ रन, बाईस का स्कोर है और फिलहाल जो है इकतीस विकेटें हैं। वेन्यू पे उन्नीस मैच चार सौ इकहत्तर रन, इकतीस का स्कोर और फिलहाल दोस्तों उनतीस विकेटें। हालांकि ओवरऑल भी बढ़िया खिलाड़ी है, तो सेफ अगर आप जाना चाहते हैं दोस्तों तो फिर ये वाला कॉम्बिनेशन आपके लिए बेस्ट हो सकता है, कैप्टन एंड वाइस कैप्टन दोस्तों। बाकी सामने वाली जो टीम आपको मिल रही है वहां पे दोस्तों आपको यूनिक यूनिक खिलाड़ी मिलने वाले हैं जो कि आपके लिए सीवीसी का बेस्ट ऑप्शन होंगे। हालांकि अभी के लिए दोस्तों मैंने कहा गुरबाज और जो कि जार्डन वो ऐसे खिलाड़ी होंगे जो कि स्मॉल लीग और तीन से चार मेंबर वाले के लिए आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे सीवीसी की। बाकी सेफ दोस्तों ग्रैंड लीग में भी आप इनके इनके साथ जा सकते हैं, दोनों खिलाड़ी बढ़िया होंगे क्योंकि दोस्तों इनके पास बॉलिंग और बैटिंग दोनों का चांस रहने वाला है। हालांकि दोस्तों इकराम अली खेल की बात करते हैं, बहुत नीचे बैटिंग है। अगेन दोस्तों दो मैच है जिसमें कि छह रन, तो बिल्कुल आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। हालांकि ओडीआई के लिए बात करें जब आप टॉप फोर और के ऊपर भरोसा करते हैं गाइस, ठीक है, टॉप फोर टॉप सिक्स पर जो कि इस टीम को, तो बिल्कुल मैं कहूँगा यार इस खिलाड़ी को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। गुलबदीन नैब की बात करते हैं, रिसेंट यहाँ पे जीरो प्लस जीरो, सोलह प्लस एक, बाईस प्लस चार, पंद्रह प्लस एक। अगेन दोस्तों इक्कीस मैच खेले हैं, तीन सौ तिरालीस रन है, अठारह करोड़ स्कोर है और फिलहाल दोस्तों जो है बीस विकेटें। बॉलिंग के चांस थोड़े से कम होंगे। अगर दोस्तों यहाँ पे उमर जई बॉलिंग कराएगा, मोहम्मद नबी बॉलिंग कराएगा तो बिल्कुल जहाँ तक गुलबदीन नैब के चांस कम रहने वाले, हालांकि एक दो करा सकता है। वेन्यू पे बारह मैच है, एक सौ अड़सठ रन है, इक्कीस करोड़ स्कोर है और दोस्तों आठ विकेटें भी हैं। खिलाड़ी की बात करें टीम में पिक करने की, तो अभी फिलहाल के लिए मैं ड्रॉप करके चलूंगा। हालांकि अपडेट आपको मैं Telegram चैनल पर दोस्तों करने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों इसके ऊपर क्या रहेगा, थोड़ा सा रिस्क है, बॉलिंग के चांस इसके थोड़े से कम बनते हैं। अगेन यहाँ पे आपको मिलने वाले नूर अहमद, जो कि रिसेंट फॉर्म यहाँ पे एक फिर जीरो, यहाँ पे छब्बीस प्लस जीरो, जीरो विकेट, यहाँ पे दो विकेट। अगेन और वेन्यू कोई मैच नहीं है, ओवरऑल नौ मैच में आठ विकेट हैं, बिल्कुल जहां तक ज्यादा रिस्क नहीं लेना, हालांकि स्पिनर है और फिलहाल थोड़ा सा सोचेंगे बट ज्यादा रिस्क लेने की दोस्तों जरूरत नहीं है। और दोस्तों फरीद अहमद मलिक भाई एक ऐसा खिलाड़ी है जो कि भाई टी ट्वेंटी में तो काफी अच्छी फॉर्म रहती है इसकी, जैसे कि यहाँ पे रिसेंट जीरो विकेट, यहाँ पे दो देख सकते हैं, फिर यहाँ पे दो विकेट, फिर जीरो, यहाँ पे दो विकेट गाइस। अगेन एक मैच है जिसमें तीन विकेट, हालांकि ओवरऑल सत्रह मैच में तेईस विकेटें हैं। बिल्कुल दोस्तों आपको इस खिलाड़ी को पिक करके चलना होगा भाई, स्टार्टिंग के ओवर में ही ये विकेट लेकर के जाता है और खास करके दोस्तों आपको डेथ में भी बॉलिंग कराते हुए नजर आता है, तो इस खिलाड़ी को भाई अपनी ग्रैंड लीग की टीम में पिक करके चलना है। फजल फारूकी की बात करते हैं, रिसेंट यहाँ पे जीरो, फिर एक, यहाँ पे जीरो, जीरो, चार गाइस। अगेन और वेन्यू कोई मैच नहीं है, हालांकि ओवरऑल तीस मैचेस में उनतालीस विकेटें हैं, तो थोड़ा सा चांस कम होगा। हालांकि गाइस बताया कि अनुभवी प्लेयर है कहीं ना कहीं अफगानिस्तान टीम का, तो फिर दोस्तों थोड़ा सा सोचेंगे टीम में रखने की। और फरीद अहमद मलिक, फजल हक फारूकी को अगर आप रखते हैं अपनी टीम में तो फिर दोस्तों जो कि मैंने बताया गुलबदीन नैब, तो उसके ऊपर बिल्कुल आपको भरोसा नहीं करना होगा, क्योंकि दोस्तों फिर कहने के ये पूरे के पूरे ओवर कराते हैं। बेंच आपको मिलेंगे रियाज हसन एंड यहाँ पे नवीद जाटन, जो कि फिलहाल आपको पता है दोनों ने अगर हम देखेंगे तो रिसेंट जो इन्होंने मैचेस खेले फर्स्ट क्लास वगैरह, तो फिर वहाँ पे अच्छी फॉर्म नजर आई है। अगर टीम सिलेक्शन की बात करते हैं ये खिलाड़ी अगर खेलते हैं तो मैं आपको अपडेट जो है Telegram चैनल पर दोस्तों लास्ट टाइम टॉस के बाद कर दूंगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं आयरलैंड की टीम की तरफ से जो आपको पॉसिबल प्लेइंग मिलने वाले हैं, स्टार्टिंग में आपको मिलने वाले हैं जो कि पॉल स्टर्लिंग, जो कि फिलहाल राइट हैंड बैट्समैन कैप्टन है टीम के, और फिर आपको बेल बिन मिल जाएंगे जो कि फिलहाल राइट हैंड बैट्समैन है। Harry Tector right hand batsman, right arm off break spin bowler दोस्तों ये बॉलिंग कराते हैं, ठीक है, ओडीआई मैचेस में। तो फिर दोस्तों मैंने कहा कुछ यूनिक खिलाड़ी आपको यहाँ पे भी मिलने वाले हैं, ठीक है, जो कि सीवीसी का आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन भी हो सकते हैं। टीम सिलेक्शन की बात करते हैं तो जहां तक इस प्रकार के खिलाड़ी को आपको टीम में रखने की आवश्यकता पड़ने वाली है। लोकन टकर मिल जाएंगे जो कि right hand batsman wicket keeping section से आपको मिलते हैं। फिर अगेन यहाँ पे कर्टिस कैम्फर जो कि आपको पता है हंड्रेड टेन परसेंट इस खिलाड़ी को रखना है, ठीक है, और फिलहाल अच्छी बैटिंग भी करता है दोस्तों और बॉलिंग भी कर रहा है, तो बिल्कुल सीवीसी का भी आपके लिए ऑप्शन है। एंड यहाँ पे डोकल की बात करते हैं ये दोनों खिलाड़ी तो आपकी टीम में होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों दोनों ही लंबी पारी खेलने वाले खिलाड़ी हैं और फिलहाल साथ साथ दोस्तों बॉलिंग भी ये करा देते हैं। एमसी ब्राइन और यहाँ पे जो कि आपको मिलेंगे वेरकोम। अब एमसी ब्राइन आपको पता है कहीं कहीं विकेट टेकर है, ठीक है, यहाँ पे फिलहाल दोस्तों नया बॉलर रहने वाला, हालांकि स्पिनर है दोनों को दोनों। फिर मैं मार्क एडेर जो कि आपको पता है right arm fast medium pacer, हालांकि विकेट टेकर है। अगेन दोस्तों आपको मिलते हैं क्रैग योंग जो कि आपको पता है विकेट टेकर बॉल्स हैं। अगेन आपको मिलेंगे जो लास्ट प्लेयर रहेंगे ग्राम हमें दोस्तों, ठीक है, जो कि right arm fast medium pacer. हालांकि ये दोनों तो आपकी टीम के बॉलर्स जो है कंफर्म होने चाहिए, ध्यान रखिएगा, ये दोनों अच्छे विकेट टेकर बॉलर्स हैं। और फिलहाल यहाँ पे जो ऑलराउंडर मैंने बताया, हालांकि जो यहाँ पे कम सिलेक्शन वाले खिलाड़ी हैं जैसे कि बेलबिन हो गए और फिर जो कि पॉल स्ट्रिंग हो गए, ठीक है, लोकन टकर हो गए, इनके साथ दोस्तों हमें अपनी टीम में किस प्रकार से कॉम्बिनेशन करना होगा वो दोस्तों जानने वाले हैं। हालांकि स्टार्टिंग और आपको मार्क एडेयर, क्रैग योग और हेमी के द्वारा देखने को मिल जाएंगे। फिर आपको मिडिल पे एमसी ब्राइन एंड यहाँ पे वेयरकॉम एंड अगेन यहाँ पे कर्टिस कैम्फर, डोकरल, फिर डेथ में आपको मिडिल सो की सॉरी डेथ में आपको मार्क एडेयर और यहाँ पे क्रैग योंग, कर्टिस कैम्फर दोस्तों देखने को मिल जाएंगे। हालांकि बात करते हैं ओवरऑल प्लेयर का दोस्तों क्या स्टैट्स क्या रिकॉर्ड है। पॉल स्ट्रिंग की बात करें तो रिसेंट फॉर्म इनकी आठ चौदह पच्चीस गैस, अगेन उनतीस मैच है, तेरह सौ सड़सठ रन है, पचास का स्कोर है। वेन्यू दोस्तों तीन मैच एक सौ अट्ठासी रन, बासठ का स्कोर है। हालांकि अच्छी फॉर्म कह सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के खिलाड़ी बहुत कम सिलेक्टेड होंगे अपनी फैंटेसी टीम में जहां पे आप देखेंगे, but as a trump card खिलाड़ी आप अपनी टीम में रख सकते हैं। बट दोस्तों जिस टीम में हमने बताया कि कहीं ना कहीं आप मोहम्मद नबी उमरजई को सीबीसी कर रहे हैं, तो फिर दोस्तों कहीं ना कहीं उस टीम में इस प्रकार के खिलाड़ी को आपको ड्रॉप करना होगा, क्योंकि रिसेंट भाई उतनी अच्छी फॉर्म इनकी रही नहीं है, ठीक है। बाकी अगर बात करते हैं यहाँ पे बेल बिन्नी की, तो बयासी जीरो चौदह इनका रिसेंट फॉर्म है, अगेन बाईस मैच छह सौ उन्नीस रन बत्तीस का स्कोर है और फिलहाल वेन्यू पे तीन मैच दोस्तों उनतालीस रन और फिलहाल दोस्तों तेरह का स्कोर है। टीम सिलेक्शन की बात करते हैं तो अगर आप टीम में रिस्क भी लेते हैं एज अ ट्रंप कार्ड खिलाड़ी तो दो में किसी एक को ही अपनी टीम में पिक करके चलना है, क्योंकि दोस्तों ये दोनों ऐसे खिलाड़ी हैं कि जिसमें कि अगर हम देखेंगे तो ये ज़्यादातर ये फ्लॉप होते हैं। अगर तीन मैचेस खेलेंगे तो तीन मैच में ओनली हो सकता है तीनों मैचेस फ्लॉप चले जाएं और हो सकता है एक मैच दोस्तों अच्छी पारी खेल जाएं, थोड़ा सा रिस्की रहने वाले हैं। तो फिलहाल जो अभी हम ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो वहां पे मैं एक को सिलेक्ट करने के लिए कोशिश करूंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तीसरे नंबर के खिलाड़ी जो कि हैरी टेक्टर, रिसेंट तैंतीस यहाँ पे इक्कीस प्लस एक उनतालीस, तो गाइस इस खिलाड़ी के साथ आप चल सकते हो क्योंकि ये बॉलिंग भी करा देते थे दोस्तों। अगेन तीन मैच छिहत्तर रन पच्चीस का स्कोर है, एक विकेट भी है, वेन्यू पे कोई मैच नहीं खेला, ओवरऑल तिरालीस मैच सोलह सौ छह रन अड़तालीस का स्कोर है और फिलहाल दोस्तों तीन विकेट। हालांकि बात करें टीम सिलेक्शन की तो फिर जहां तक मैं इस खिलाड़ी को पिक करके चल सकता हूं। जब दोस्तों इस खिलाड़ी को हम पिक करेंगे तो फिर मैं कहीं ना कहीं दोनों को ड्रॉप कर सकता हूं जो कि स्टार्टिंग में आपको बैटिंग ऑर्डर में मिल रहे हैं इस टीम से, जैसे कि पॉल स्टिंग और फिलहाल बेल बिन्नी दोस्तों, ठीक है। लेकिन यहाँ पे लोकन टकर की बात करते हैं उनतीस अट्ठाईस ग्यारह और विकेट कीपर से दोस्तों हमने ऑलरेडी गुरबाज को रख लिया है। हालांकि आपके लिए ये भी ठीक ठाक है दोस्तों, तेज खेलने वाले खिलाड़ी अगर चेस करते हो दोस्तों इसको बैटिंग मिल जाती है और बैटिंग मिलेगी भी टॉप ऑर्डर पे, तो फिर कहीं ना कहीं आपके एज अ ट्रम्प कार्ड के लिए बेस्ट भी हो सकता है। अगेन तीन मैच है, एक सौ बाईस रन चालीस का स्कोर है, ओवरऑल उनचास मैच ओडीआई के हैं, सात सौ तिरपन रन दोस्तों इक्कीस का स्कोर है, ठीक है। अगले दोस्तों यहाँ पे जो खिलाड़ी रहने वाले जो कि दोनों ही आपको ऑलराउंडर सेक्शन से मिलते हैं, हालांकि कर्टिस कैम्फर और डोकरेल कभी कभी आपको बैटिंग सेक्शन से भी मिल जाते हैं। कर्टिस कैम्फर की बात करते हैं, चालीस प्लस चार विकेट, छियासठ यहाँ पे जीरो, यहाँ पे दोस्तों नौ। और बांग्लादेश प्रीमियर लीग में आपने देखा है किस खिलाड़ी ने दोस्तों तबाही मचा दी थी इस वाले परफॉर्मेंस से। अगेन तीन मैच अट्ठानवे रन है, फिलहाल दोस्तों एक विकेट है, वेन्यू पे कोई मैच नहीं है। ओवरऑल पैंतीस मैच आठ सौ बहत्तर चौंतीस का स्कोर दोस्तों अट्ठाईस विकेट में, तो बॉलिंग कंफर्म कराएगा तो बिल्कुल सेफ भी कराएगा कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। अभी तक दोस्तों हमारा ये पांचवा खिलाड़ी होगा जो कि सीबीसी के लिए मैंने आपको कंफर्म करके इस मैच के लिए दोस्तों बताया है, ठीक है। डोकरेल आठ यहाँ पे जीरो यहाँ पे तिरालीस प्लस दोस्तों तीन, लेकिन उन्नीस मैच दो सौ पचास रन पच्चीस का स्कोर और फिलहाल दोस्तों सत्ताईस विकेटें भी है, वेन्यू पे तीन मैच बहत्तर रन और दोस्तों पांच विकेट। ये वाला कॉम्बिनेशन आपके लिए भी बेस्ट रहने वाला है, जैसे कि मोहम्मद नबी, उमर जई, उसका दोस्तों ये वाला कॉम्बिनेशन और इब्राहिम जार्डन गुरबाज दोस्तों, ठीक है। ये जो कि मैंने छह खिलाड़ी तीन ग्रांड लीग की टीम के लिए बताया, हालांकि जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन लगेगा वो आप कर सकते हैं। हालांकि ये जो मैंने कॉम्बिनेशन आपको बताया ये भी दोस्तों बेस्ट ही रहने वाला है, ठीक है। आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं जैसे कि कर्टिस कैम्फर, उमर जई, इस प्रकार से दोस्तों। लेकिन यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं एमसी ब्राइन जो कि बैटिंग भी कर लेते हैं, हालांकि रिसेंट फॉर्म जीरो एक और यहाँ पे जीरो जीरो एक गई। अगेन इक्कीस मैच दोस्तों इक्कीस विकेटें, हालांकि उतना अच्छा रिकॉर्ड है नहीं। तो फिर दोस्तों कहीं ना कहीं ओवरऑल बात करते हैं छियासी मैच दोस्तों पचास विकेटें, तो उम्मीदें थोड़ी सी कम होंगी। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं मार्क अडेर जीरो यहाँ पे एक फिर जीरो जीरो एक गई। अगेन तीन में सात विकेटें, ओवरऑल छियालीस मैच छप्पन विकेटें, तो इस खिलाड़ी के साथ आप चल सकते हैं क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं अच्छी फॉर्म इसकी ओवरऑल है दोस्तों, बढ़िया खेलता भी है दोस्तों, ठीक है। और स्टार्टिंग में आपको बॉलिंग कराते हुए भी नजर आता है। बट दोस्तों मार्क अडेर अगर हम टीम में पिक करते हैं तो फिर कहीं ना कहीं उस टीम में ज़्यादातर सोचेंगे जिसमें हम गुरबाज और इब्राहिम जार्डन को सीबीसी दोस्तों नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं जो कि वेरकॉम की रिसेंट फॉर्म यहाँ पे जीरो एक, अगेन दोस्तों कोई मैच नहीं, और दो मैच एक विकेट है, ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी क्राइंग योग जीरो एक और यहाँ पे दो तीन चालीस प्लस दो, लेकिन दोस्तों पाँच में सात विकेटें और चौवालीस में दोस्तों तिहत्तर विकेटें। बिल्कुल आपको यहाँ पे इस खिलाड़ी को भी अपनी टीम में पिक करके चलना ही होगा। हालांकि विकेट टेकर है दोस्तों, आप देख ही सकते हैं गेंद भी और ओवरऑल भी अच्छी फॉर्म में है। ग्राम हमें चार विकेट जीरो यहाँ पे दो, फिर दोस्तों जीरो विकेट यहाँ पे एक। अगेन कोई मैच नहीं है दोस्तों, वेन्यू पे भी मैच नहीं है, ओवरऑल तेरह मैच में बीस विकेट है। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बहुत कम सिलेक्शन होगा। बट दोस्तों देखिए मैं बता दूं, जहां तक आपको बता दूं ओवरऑल जो लास्ट फाइव ईयर्स में दस मैचेस खेले गए दोनों टीम के बीच में, जिसमें कि छह मैच अफगानिस्तान ने विन करे और तीन जो है आयरलैंड ने विन करे, ठीक है। एक मैच का दोस्तों नो रिजल्ट था, पांच मैचेस ओडीआई के जो इन दोनों टीम के बीच में खेले गए हैं। तो फिर दोस्तों अगर हम इस मैच पे ये सोचते हैं, बहुत सारे लोग देखिए अगर हम बात करें सौ परसेंट में, ठीक है, सौ परसेंट में अस्सी परसेंट यही सोचने वाले हैं कि अफगानिस्तान मैच को विन कर रही है, ठीक है। बाकी दोस्तों हम उसमें शामिल हो सकते हैं कि हम ये भी सोच सकते हैं कि अस्सी परसेंट आयरलैंड के भी हो सकते हैं मैच विनिंग के, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्योंकि अफगानिस्तान के पास राशिद खान और नवीन उल हक जैसे खिलाड़ी जैसे बॉलर्स टीम में मौजूद नहीं है दोस्तों, तो फिर कहीं ना कहीं आयरलैंड का भी दोस्तों पलड़ा थोड़ा सा भारी हो सकता है, क्योंकि बॉलिंग लाइनअप इस टीम का भी कमजोर नहीं है दोस्तों, ठीक है। हालांकि फिर उस कंडीशन में क्या करेंगे, जब हम सोचेंगे आयरलैंड को मैच विन करना है तो फिर हमें जैसे एज अ ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं। अगर आप एक टीम बनाते हैं तो बिल्कुल कहीं ना कहीं टीम में जगह दे सकते हैं, ठीक है। एक टीम में भी बता रहा हूँ इस ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी के तौर पर, जब यहाँ हम यहाँ पे सोचेंगे कि भाई अस्सी परसेंट चांस है आयरलैंड टीम में, थोड़ी सी यूनिक करने के लिए, थोड़ी सी यूनिक टीम बनाने के लिए, क्योंकि दोस्तों सभी लोग भाई अफगानिस्तान टीम के पक्ष में ही मैच को बनाने वाले टीम को अपनी। अगर हम बात करें यहाँ पे बेंच ग्रेथ डिलेनी एंड यहाँ पे बैरी एमसी कार्ती, हालांकि दोनों ही बढ़िया हैं। बैरी एमसी कार्ती खेलते हैं तो आपको आंख बंद करके रखना है, क्योंकि अगेन ग्यारह मैच बाईस विकेटें, वेन्यू पे दो में आठ विकेटें, बिल्कुल टीम में भी पिक कर लेना आपको। एंड डिलेनी की बात करते हैं अगेन दोस्तों दो मैच सत्रह रन है और फिलहाल दोस्तों एक विकेट है, वेन्यू पे कोई मैच नहीं है, तो ये खिलाड़ी आपके लिए बेस्ट होगा बैरी एमसी कार्ती, ध्यान रखेगा इस।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं हमारी टीम का जो प्रीव्यू रहने वाला है। फिलहाल दोस्तों अभी के लिए जो हमारे एक टीम का प्रीव्यू है तो आप लोग दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी दोस्तों मैंने कहा कि तीन टीम का कॉम्बिनेशन और तीन टीम के सीवीसी मैंने आपको बताया है, तो उन टीमों को आपको कहाँ पे कंफर्म करना होगा, कहाँ पे आपको अपडेट मिलेगा Telegram चैनल पर दोस्तों ज्वाइन कैसे करना है, कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर रखा है, जाइए क्लिक करिए और आप लोग फटाफट ज्वाइन हो जाइए कंफर्म और लास्ट टाइम को दोस्तों अपडेट देखने के लिए। हालांकि दोस्तों ये मैच है कमाने वाला, क्योंकि दोस्तों इस मैच में भाई सभी लोग अस्सी परसेंट यही सोचने वाले कि अफगानिस्तान मैच को विन करने वाली है, ठीक है, बट ये हो भी सकता है, ऐसा नहीं है इसकी नहीं होगा। हालांकि दोस्तों आपको आयरलैंड टीम के ऊपर भी भरोसा करके अपनी फैंटेसी टीम दोस्तों बनानी होगी, तभी इस मैच में आप देखेंगे ड्रीम टीम में कहीं ना कहीं दोस्तों ग्यारह खिलाड़ियों में से पांच खिलाड़ी तो भाई आयरलैंड के ही रहने वाले, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों मिलेंगे नई वीडियो में, जय हिंद जय भारत।